आपकी कमेंट्स मुझे हमेशा इस विशे को लेकर मिलते हैं कि हमारे जीवन में चीजे ठीक नहीं चल रही है चाहे हम व्यापार की बात करें, चाहे धन की बात करें, चाहे नोकरी की बात करें हम किसी भी विशे पर हमारे जीवन में चीजें स्थिर नहीं हो रही है और बहुत हमें परिशानिया जहलना पड़ रही है पंडी जी, कोई हल और कोई उपाय बताए, कोई रस्ता बताए, इन पूरी परिस्तितों से बाहर निकलने के लिए, क्योंकि बहुत से जातक, बहुत सरी परिशानियों से वर्तमान में जूचते हैं, और परिशानियों में बहुत परिशान होने के बाद कमेंट्स भी करते हैं, बहुत सी बाते लिखते हैं, तो अगर आप किसी भी परिशानी से वरतमान में परिशान हो, कोई भी परिशानी, चाहे आप धन को लेकर हो, चाहे आप अपने फेमिली को लेकर हो, व्यापार को लेकर हो, ढोकरी को लेकर ह या आपके जीवन में जो भी चीजे एकदम से सड़न खराब हो गई है उनसे आप परिशाने चिंतित हैं तो आप घबरानी क्या हो शक्ता नहीं है कुछ बाते जो मैं आपके साथ आज साजा करने वाला हूँ इन्हें बहुत कभीरता से आप समझ ले और अपने जीवन में indication है क्योंकि राहु मन बुद्धी इन सभी चीजों में जो एक अच्छा चीजे चलती रहती है इन्हें हमें ब्रहमीत कर देता है और जो व्यक्ति ब्रहमीत होता है तो वो सही कदम नहीं उठा पाता सही निर्णे नहीं ले पाता अपने काम पर सही से ध्यान नहीं दे पाता उसे चीजे सब चीजे नकारत्मक वे में ही वो सुनता है समझता है और नकारत्मक ही फैसले लेता है तो ऐसी परिस्टियों में कोशिश करें कि जो निर्णे आप ले रहे हैं उसे बहुत साउधानी से ले बहुत सोच विचार के ले और जो आप मन में सोच रहे हैं निर्ण सही हैं और मुझे ऐसा करना चाहिए लेकिन वास्तविक्ता में आने वाले समय में उसके प्रेणाम हमारे पक्ष में नहीं होंगे यह हमेशा याद रखना इस तरह की इस्तिती में बहुत ज़दा सोच समझकर विचार विमस करके अपने अच्छे वेल विचारों से पूछ कर स उनका सानिद लेकर ही आपको आगे बढ़ना है तो कि राहु आपको भ्रहमित करेगा और भ्रहमित व्यक्ति कभी भी स्था निर्णाई नहीं ले सकता दूसरी बात है कि जब कभी इस तरह की परिस्तित्या हो तो आप सो बार हन्मान चलिशा का पार्ट तो अवेश्यूरू बार पढ़के एक नियमित समय में इस हन्मान चलिशा का सो बार पार्ट करके खतम करेंगे हम संकल्प ले खुझ से उसे करने से आपके जीवन में जितने सारे संकाथ हैं जो ग्रहों की परेशानिया हैं सभाईग रूप से इस प्रयोग को करने से आपके जीवन में एक और ठिंग करने के उशक्ता नहीं और इतना ही ज़ादा घबराने के उशक्ता नहीं कि क्या होगा आगे वाले समय में एक अग्या डर मन में बना कर भी कोई फाइदे का विश्य नहीं एसी परिस्टिते में खुद को जितना शांत रखेंगे उतनी जल्दी आप उन हलातों से निकलेंगे अब इन सभी प्रयोगों को आप करेंगे आपके जीवन में डेफिनिटल आपको फाइदा मिलेगा और कहीं भी इस तरह का मन में कोई नेगिटिवीटी ना अन दे ऐसा कर दिया किसी ने वो कर दिया इस तरह की चीज़े कोई नहीं कर सकता है ये बस एक समय का फ करती यहां की गई चूक के परिणाम और भयावक हो सकते हैं जिनसे हमारे जीवन में जो चीज़ों को हम सही कर रहे हैं और हम सही की जगा गलत हो जाएंगे तो अगर यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करें मिलते अगले वीडियो में उमन शिवाइ